एक तरफ जहां लोग कोरोना और लॉकडाउन के बीच घरों में दुबके हुए हैं, तो वहीं कुछ संगठन जरूरतमंदों और पलायन कर रहे मजदूरों के लिए आगे आ रहे हैं। ऐसा ही एक संगठन दौसा में अपनी भूमिका अदा कर रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं दौसा की रसोई की, जो लगातार निस्वार्थ भाव से लोगों की सेवा कर रहे हैं। चाहे वो पलायन करने वाले मजदूर हों या फिर Kota से यूपी जाने वाले छात्र या फिर शहर में रहने वाले गरीब लोग, सबके लिए दौसा की रसोई भोजन पानी की व्यवस्था में लगी है। बता दें कि व्यवसायी मनोज राघव और शेफ गंभीर ने के साथ उनकी टीम जब से लॉकडाउन हुआ है उसके अगले दिन से जरूरतमंदों का सहयोग में जुटी है। इस दौरान मनोज राघव ने बताया कि यह समय मानवता निभाने का है, कोई भूखा नहीं रहे, इसी को ध्यान में रखकर सभी जरूरतमंदों की सेवा की जा रही है।